हाय दोस्तों, मैं हूं आपके साथ यास्मीन। कहते हैं जब सीधी उंगली से घी ना निकले तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है, जो कि फिलहाल बॉलीवुड की मस्तानी कहे जाने वाली Deepika Padukone करती नजर आ रही हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा इन दिनों Deepika Theatres के चक्कर काट रही हैं, लेकिन बॉलीवुड की इतनी बड़ी एक्ट्रेस जिन्होंने खान तिकड़ी को भी कई मामलों में पछाड़ा है, उन्हें थिएटर्स में जाने की क्या जरूरत पड़ गई। तो आपको बताते चलें कि उनकी हाल ही में जो फिल्म रिलीज हुई है Chhapaak, जो फिलहाल बॉक्स ऑफिस पर अपना दम तोड़ती नजर आ रही है, जिसे दर्शकों ने नकारना शुरू कर दिया है। ऐसे में हो सकता है कि दीपिका ने फैंस से मिलकर फिल्म को प्रमोट करने का पैंतरा अपनाया हो। ये बात सभी जानते हैं कि थिएटर्स पर छपाक के साथ साथ अजय की तानाजी भी रिलीज हुई है, जिसे लोग काफी पसंद कर रहे हैं, लेकिन दीपिका की छपाक उसके आगे पानी भरती नजर आ रही है। यही वजह है कि दीपिका ने सोचा होगा कि लोगों से मिलें, फिल्म के बारे में बताएं, और वैसे भी आम लोगों में सेलिब्रिटीज से मिलने और उनसे बात करने का लोगों को कितना क्रेज होता है ये सभी जानते हैं। इसी बहाने क्या पता तानाजी देखने वाले कुछ दर्शक छपाक को मिल जाएं। दूसरी सबसे बड़ी चीज होती है लोगों को इमोशनली अट्रैक्ट करना, जैसा कि फिलहाल दीपिका और छपाक की टीम ने एक सोशल एक्सपेरिमेंट किया है, जहां फिल्म की टीम ने तेजाब के खरीद फरोख्त का काम किया है। कैजुअल ड्रेस में दुकानदारों के पास जाकर उन्होंने तेजाब खरीदा है। देखा जाए तो बात भी अच्छी है, लोगों में दीपिका जागरूकता फैलाने का काम कर रही हैं। साथ ही एक तीर से दूसरा जो निशाना है वो ये है कि लोग इस वीडियो के जरिए इमोशनली और सोशली कनेक्ट होंगे, छपाक देखने का उनका रुझान बढ़ेगा, क्योंकि अभी जो फिल्म का हाल हो रहा है उससे तो सभी वाकिफ हैं, तो क्या पता इन पैतरों से कुछ काम बन जाए। हालांकि पैतरे तो इससे पहले भी अपनाए गए थे जब उनकी फिल्म रिलीज होनी थी। उस वक्त Deepika JNU पहुंच गई थी। उनके वहां पहुंचते ही टुकड़े टुकड़े और आज़ादी गैंग जैसे लेबल अपने नाम कर चुके Kanhaiya Kumar ने आज़ादी के नारे लगाने शुरू कर दिए थे। ऐसे में लोगों को ये बात खटक गई कि भारत के टुकड़े टुकड़े करने वाले नारे दीपिका सुन कैसे रही हैं, क्या वो उन्हें सपोर्ट कर रही हैं? क्योंकि अगर वो इंसानियत के नाते छात्रों के साथ खड़ी होने गई थी तो वही इंसानियत उन्होंने निर्भया के माता-पिता से मिलने के लिए तो नहीं दिखाई, जिनके आरोपियों को उसी दिन डेथ वारंट जारी किया गया था। ऐसे में सीधा मतलब तो यही निकलता है कि उन्होंने महज फिल्म की Publicity करने की कोशिश की थी, जो कि उन्हीं पर बैकफायर कर गई। लोगों ने उनकी फिल्म देखना तो दूर उसे बॉयकॉट करने की मुहिम छेड़ दी। लगता है एक बार झटका लगने के बाद दीपिका को बात समझ में नहीं आई है, तभी तो छपाक का बुरा हाल देखकर उन्होंने एक बार फिर तरह-तरह के पैतरे अपनाने शुरू कर दिए हैं। अब देखते हैं कि उनके पैतरे कुछ काम आते हैं या नहीं, क्योंकि अभी तक तो फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बैलगाड़ी की चाल से चल रही है। फिल्म ने ओपनिंग की थी 4 करोड़ 77 लाख से और अब तक फिल्म अपने बजट के आसपास भी नहीं भटक रही है। बजट फिल्म का 35 से 40 करोड़ बताया जा रहा है और फिल्म ने अभी तक 29 करोड़ लगभग कमाए हैं। बात करें इस फिल्म की तो ये है acid attack survivor laxmi agarwal की जिंदगी पर बेस्ड। फिल्म में उनका किरदार दीपिका ने निभाया है। भले ही फिल्म कमाई में कुछ कमाल नहीं दिखा पा रही हो, लेकिन कहानी ऐसी है जो आपको अंदर तक झकझोर कर रख देगी।
मेघना गुलजार ने इस कहानी को बखूबी पर्दे पर उतारा है।
क्योंकि ये जी चुकी हैं, इनके लिए अभी भी देखना आसान नहीं है, लेकिन मेरी उम्मीद है कि इस फिल्म से वो सिर्फ यही याद रखेंगी कि ये उनकी जीत है। ये, अम, हमारा पूरा सफ़र, उनका पूरा सफ़र, हमारे हाथ में जो ये पूंजी है छपाक के नाम की, ये लक्ष्मी की जीत है, वो याद रखना ज़रूरी है। अम, एसिड वायलेंस जैसे विषय पर एक फिल्म बनी है, उसमें गाने होना इमेजिन करना बहुत मुश्किल था, पर गाने हैं, रोमांस है, लव सॉन्ग है, और ये जो गाना है, ये जैसे Deepika ने कहा, ये, ये हमारी फिल्म का सोल है, रूह है हमारी फिल्म की। और, अम, आसान नहीं है कि इस तरह की फिल्म में किस, कैसा म्यूज़िक दें। अ, ज़्यादा खुश भी नहीं हो सकते, ज़्यादा उदास भी नहीं हो सकते। अम, एक बहुत ही महीन बैलेंस कायम रखना ज़रूरी होता है। लफ्ज़ के तौर पे क्या लिखें जब आप एसिड अटैक्स के बारे में बात कर रहे हैं। ये सारे मुश्किल काम मैंने सौंपे शंकर एहसान लॉय। एहसान आज यहाँ नहीं है, Ehsaan we miss you very much. Um, और उन्हें जिनके लफ्ज़ इस गाने में हैं, तो मैं उन्हें स्टेज पर बुलाना चाहूँगी। शंकर लॉय प्लीज़। एंड इन्हें भी बुलाना चाहूँगी, पापा। And lastly, I would also want to call on stage um, Vijay Singh of Fox Star Studios, who has supported, uh, Chhapaak. Fox Star Studios has support, supported Chhapaak wholeheartedly, um, single-mindedly. Vijay, if I could ask you to start with a few words, please.
Uh, friends from the media, firstly I want to begin by thanking you. पिछले uh, तीन चार हफ्तों में आपने हमको इतना सपोर्ट दिया है. Uh, and I and truly from the center of hearts, from this entire team, thank you for that. Uh, <clears throat> the second thing I want to say is that, <coughs> you know, in uh, a lot of us have been working for some time, and uh, I think it's a real privilege and I honestly believe आज सुबह मैंने uh, Deepika और मेघना को मैसेज किया कि I think you know we are blessed because films like these, you can't put them together. They, they come together because of the right energies, the right people, and because the story needs to be told. And I think this is one of that rare gem uh, that has come together in that way. Uh, the second is, I am truly blessed. मैं आपको इतना बता दूं कि because it's a song launch, कि गुलजार साहब के साथ एक बार ही काम करना भी you know सबकी विश लिस्ट पे है। I think I am blessed. I worked with Gulzar Saab on multiple times, and this is such a special relationship, and thank you so much.
Shankar.
मैं यहाँ एक तो इन तीन लड़कियों का मद्दा हो गया, बहुत बड़ा एडमायर करने की ज़रूरत है। इन तीन लड़कियों ने बड़े कमाल किया है, क्योंकि ये सिर्फ अकेली एक फिल्म नज़र नहीं आ रही है, ये पूरी की पूरी एक, उर्दू में कहते हैं तहरीक है, अंग्रेज़ी में कहते हैं movement. It's a movement in the society. और इस तरह की फिल्म बनाने के लिए जो तीन प्रोड्यूसरों के नाम लिखे हैं, ये ये तीनों भी कमाल हैं, जिसमें मैं विजय जी शामिल हैं और गोविंद इस वक्त नहीं है हमारे साथ, एहसान नहीं है, लेकिन एक और प्रोड्यूसर हमारे साथ हैं जिसमें इन तीनों की बड़ी हिम्मत है कि इन्होंने ये इरादा किया कि नहीं, ये बात कहनी है, ये सिर्फ खेल के लिए नहीं है, ये सिर्फ ये कोई बात है जो उन्हें कहनी है, जिन्हें समाज को कहनी है, लोगों से कहनी है और पहुंचानी है ये बात वहाँ तक। इन तीनों की बड़ी हिम्मत है इसमें। और परफॉर्मेंस आप जानते हैं, एंड लक्ष्मी जहाँ से कि ये ये रोशनी उगी, ये पैदा हुई, और शुक्र है कि बड़े अच्छे लफ्ज़ों में कहा मेघना ने अभी कि इसमें कहाँ गुंजाइश थी म्यूज़िक की या गाने की। नहीं, ये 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 म्यूज़िक ज़िंदगी का म्यूज़िक है जो बहुत ज़्यादा अहम है। उस म्यूज़िक से, उस संगीत को जो आप रोज़ सुनते हैं, ज़िंदगी का संगीत है, it has to win finally. ये यहीं पे आके विक्ट्री है। And thanks to Lakshmi once again for that कि ये उसकी मुस्कुराहट से पैदा हुई है ये रोशनी और चली आई है, समाज तक गई है, जो बहुत ही ज़रूरी है। बस इतनी सी ही बात है जो मेरा ख्याल है बहुत खूबी से कही है। और शंकर एंड एहसान एंड लॉय, इन लोगों ने तो रिदम दे दिया ज़िंदगी को, उसी ज़िंदगी को जो हमें एक जगह लगा कि सुकड़ गई या बंद हो गई या मुट्ठी में हो गई, या जो छपाक से जला दी किसी ने, उसको एक तहरीक बना दिया, एक मूवमेंट बना दी। बहुत बहुत शुक्रिया।
Shankar, please.
You know, normally we do music for so many films, but films like these, when they come to you, you really look up and you thank God that, you know, doing one film like this is equivalent to doing 20 films. The effect, the kind of impact that it has on everybody. And, you know, to use music as a tool to communicate the message. See, this, this film is, it's, it's not about box office, it's not about commercial success, it's not about, it's way, way, way above all these things.